तो चलिए फ्रेंड्स आज हम बात कर लेते हैं हार्दिक पांड्या और उनकी वाइफ नताशा स्टेन कोविक के बारे में अभी मार्केट में एक बहुत जादा रियूमर फैली हुई है और जो वो रियूमर है वो है इन दोनों का डायवोर्स आखिर इस बात में कितनी सच्चाई है कि या फर यह सिर्फ एक रियूमर है और अगर सच में इन दोनों का डायवोर्स हो रहा है तो इस केस में अभी तक इन दोनों ने इतनी चुप़ी क्यों साधी हुई है अभी तक इन लोगों का कोई भी स्टेटमेंट नहीं आया है तो इ मैं भगवान से प्रेई करूंगी कि आप लोग इसी तरह से हमेशा अच्छे पानी रहें तो चलिए इसी के साथ हम भड़ते हैं अपनी वीडियो में आगे की तरफ तो मैं आपको बता देती हूँ कि आज का जो टॉपिक है वो बहुत जादा इंपोर्टन टॉपिक है क्यो इसी के साथ हम भड़ते हैं वीडियो में आगे की तरफ तो लेट्स के स्काड़ेड तो देखा फ्रेंड्स आपने हार्टिक पांडिया अपनी वाइफ से कितना जादा प्यार करते हैं उन्होंने अपनी स्वालिक की एक आवास पर बोल दिया अरे तुब बोलकर तो देख कितना पैसा चाहिए ए भबान मुझे ऐसे जीजा कब मिलेंगे तो गाइस आपको ये वीडियो आज पूरा लास तक देखने हैं और बीसे स्किप नहीं करने हैं क्योंकि आज मैं इस वीडियो से लेटर आपको पूरी डिटेल बताने वाली हूँ कि ये जितनी भी बाते हैं ये सिर्फ अववा है या इसमें कितनी जादा सच्चाहिए हो और अगर ये सिर्फ एक अववा है तो आखेकर हार्दिक पांडिया और नताशा ने कुछ भी स्टेटमेंट इस बात पर क्यों नहीं दिया हैं लास तक देखेगा मैं आप पूरा डिटेल देने वाली हूँ तो फ्रेंड्स आपने अभी जो भी कुछ देखा ये सब कुछ सिर्फ एक मिस्टर ट्रोल है यानि की मेमेज और जो भी कुछ अभी हार्दिक पांडिया की लाइफ में चल रहा है उसको देखकर मेमे तो बनने ही थे हाफ ट्रोल की इंडिया है यहाँ पर कोई भी नया क्रि पैली गौनी है वो नताशा के एक्स हैं चिनका अभी उनके प्रिजेंट से कोई भी लेना देना नहीं है और अब मैं आपको बताती हूँ अब तक की सबसे जरूरी खबर तो अभी की जो कड़कती खबर है वो ये है कि जैसे ही IPL खतम हुआ हारदिक पांडिया तो रंथी भार घूमने चले गए अपनी फैमिली से अलग और वहीं दूसरी तरफ नताशा किसी कैफे में घूमती हुई नजर आई अपनी बिना फैमिली के किसी और के साथ इसलिए लोगों का ये मानना है कि ये सब सिर्फ और सिर्फ एक अफवा है और ये सब इन दोनों की मिलकर जा कि फैल आई गई है कि जो शिकस्त अरदिक पांडया को आई पेल के अंदर मिली थी उसमें सिंपski करने के लिए तकि हारदिक पांडया को लोगों की सिंपाथि मिल जाये आगे इस पैज में ये भी बताया गया है कि हारदिक पांडया और उनके पतनी नताशा दोनों open arrange marriage में बंदे हुए थे, अब open arrange marriage क्या होती है ये मैं आपको बताते हूँ, open arrange marriage के अंदर दोनों की शर्तें clear थी, कि वो दोनों एक दूसरे के साथ शादी के बंदन में बंदे तो रहेंगे मगर वो शादी के बंदन में बंदे रहते हुए भी, किसी तीसरे इनसान के साथ भी रह सकते हैं इसमें एक दूसरे की रजामंदी रहेगी और कोई भी किसी पर कोई बंदिश नहीं लगाएगा किसी भी तरह की, तो इन दोनों की शादी में शाली सर्तें बहुती जादा clear थी agreement के अंदर, और rumors का ये भी कहना है, कि अगर उनके को ढखने के लिए, और तो और ये लोग अपी कुछ टाइम में ही अपना एक joint statement भी देने वाले हैं, जिसके अंदर दोनों clear करेंगे, कि ये सब कुछ सिफ और सिफ एक अववा है, असलियत में उनका divorce नहीं हो रहा है, तो guys, आप लोगो को मेरी आज की वीडियो कैसे लगी, I hope आप लोगों को मेरी आज की वीडियो बहुत ही informative लगी होगी, और अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो, तो please मेरी वीडियो को like, subscribe and share करके ज़रूर जाए, हम फिर मिलेंगे कल से एक नई entertainment वीडियो के साथ तक लिए, bye bye, I love you all